omshanti. सात मार्च की शुरू दौरान में आप सबका स्वागत है। परमात्मा चाहते हैं कि हम बहुत ही इनोसेंट बन जाएं। भोलानाथ बाप भोले बच्चों को पसंद करता है। ये भोला बच्चा होना क्या है वो भी हम समझेंगे। अपने सरल स्वभाव, पहला क्या स्वभाव? सरल, इजी स्वभाव। तो अनईजी स्वभाव क्या होता है? किसी ने कुछ कह दिया और आप अनईजी हो गए, आपके अंदर बदले लेने की भावना आ गई, आपके अंदर तूफान चल गया, आपके अंदर गालियां निकल रही हैं उसके प्रति, आपके अंदर दुर्भाव आ रहा है, आपके अंदर आपके अंदर बदले लेने की भावना आ रही है, आप उसको चाहते कि उसको नीचे दिखा दो। ये इजी स्वभाव नहीं हुआ। तो परमात्मा कहते हैं अपने सरल स्वभाव और शुभ भाव, किसी के प्रति शुभ भाव द्वारा भोलानाथ बाप के प्यार का अनुभव करने वाले। तो परमात्मा कहते हैं तुम्हें तुम मुझे याद करते हो, मेडिटेट करते हो, लेकिन तुम्हें मुझे मेरा प्यार का अनुभव क्यों नहीं होता? क्योंकि तुम मेरे जैसे भोले नहीं बनते हो। वाले आकर्षणमूर्त भवा। भोलानाथ बाप को सबसे प्रिय भोले बच्चे हैं। अब भोला बच्चा मतलब क्या हुआ? भोले अर्थात जो सदा सरल स्वभाव, आपका कुछ किसी ने बिगाड़ा लेकिन आप उसको बिगाड़ने के पीछे नहीं पड़े हुए हो, आप बदला लेने के पीछे नहीं पड़े हुए हो। भोला अर्थात जो सदा सरल स्वभाव, शुभ भाव और के प्रति शुभ भावना रखे कि इनका भी तरक्की हो, उनका भी भला हो, और स्वच्छता संपन्न मन, उनका मन कैसा स्वच्छ हो, उनके अंदर मैनिपुलेशन ना हो, मतलब कि छल कपट ना हो, किसी का बुरा करने की सोच ना हो, स्कीमिंग ना कर रहे हो पीछे से, और कर्म दोनों में सच्चाई और सफाई वाले हैं। ऐसे बच्चे आकर्षणमूर्त बन बाप को भी अपने ऊपर आकर्षित करते हैं। सोचो जरा, भोलानाथ बाप ऐसे सरल स्वभाव भोले बच्चों के गुणों की माला सिमरन करते हैं। दुनिया माला सिमरन करती है परमात्मा को याद करने के लिए, और परमात्मा ऐसी आत्माओं के माला सिमरन करते हैं। ऑब्वियसली परमात्मा का कोई फिजिकल हाथ नहीं कि वो माला पकड़ के सिमरन करेंगे, लेकिन हर एक बीड़ मतलब हर एक जो वो रुद्राक्ष की माला में रुद्र है या कोई माला में जो मन का है, वो मन का हम आत्माएं हैं। तो परमात्मा किन उन मन की रूपी आत्माओं को याद करते हैं उनके गुणों के लिए, ऐसे भोले गुणों के लिए। तो आप उस मन के के रूप में बनना चाहते हैं तो भोला बनना सीखना बहुत ज़रूरी है। बदला लेना, दिखा देना, उनको भी तड़पाना, उनको भी बुरा करना, उनका भी बुरा करना, उनके भी उनके बारे में बुरा सोचना, उनका बुरा हो जाए ये सोचना ना, परमात्मा ऐसे बच्चों को पसंद नहीं करता, ना ही ऐसे बच्चों को meditation में प्यार मिलता कभी। भगवान को भोलापन प्यारा है, सुनिए बहुत ध्यान से, क्योंकि आपकी meditation को ये बहुत हाई लेवल, मतलब परमात्मा से जुड़ने को बहुत हाई लेवल पे ले जाएगा। आप बच्चों ने अपने भोलेपन से ही भगवान को मोह लिया। परमात्मा ने हमारे अंदर वो भोलापन देखा है, इसलिए परमात्मा ने हमें सात दिन के कोर्स के लिए बुलाया था कि आओ बच्चे, तुम्हारे अंदर भोलापन है, तुम आओ, तुम सीखो।
और उन्होंने हमें यही सिखाया है कि तुम्हारे तड़पने का, परेशान होने का कारण यही है कि तुम कोई तुम्हारे साथ जब बुरा करता है तो तुम भी उसके बारे में बुरा सोचना शुरू करते हो। उससे तुम्हारा मन मैला होता है, उससे तुम्हारे अंदर अशांति फैलती है। इसको छोड़ो। तुम इतने भोले हो कि तुम्हें ये पता ही नहीं कि ये तुम्हें तंग कर रहा है, इस चीज़ को छोड़ो और फिर औरों को भी सिखाओ इसको छोड़ना। उन्हें अपना बना लिया। आप बच्चों ने अपने भोलेपन से ही भगवान को मोह लिया, उन्हें अपना बना लिया। तो भोला बनना बहुत ज़रूरी है, तभी परमात्मा का प्यार मिलेगा। omshanti.